Hello friends, welcome to the Success Kendra. Friends, इस वीडियो में हम लोग Bihar SSC CGL vacancy 2022 यानी कि Sachivalaya sahayak भर्ती 2022 के लिए एडुटेरिया का जो नया Practice Set वॉल्यूम 1 आया हुआ है उसका सेट नंबर 7 इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। इससे पहले ऑलरेडी हम लोगों ने सेट नंबर 1 से लेकर के 6 तक को कवर कर लिया था, तो अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा। इन सभी वीडियोज़ का लिंक मैंने आज की इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। और फ्रेंड्स, चैनल पर अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और फ्रेंड्स बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी Bihar SSC CGL से संबंधित कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड किया जाए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और जब सेशन समाप्त होगा तो इसे शेयर भी जरूर कर दीजिएगा। फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने आपको बताया कि इस वीडियो में हम लोग Bihar SSC CGL vacancy 2022 यानी कि Sachivalaya sahayak भर्ती 2022 के लिए एडुटेरिया का जो नया प्रैक्टिस बुक वॉल्यूम 1 आया हुआ है उसका सेट नंबर 7 हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स प्लीज़ पहले वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। फ्रेंड्स थोड़ा सा मैं जूम कर देता हूं ताकि आपको स्पष्ट दिखाई दे। पहला प्रश्न पढ़ेंगे। पहला प्रश्न है कि पाचन के दौरान पित्त की भूमिका क्या होती है। देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको आंसर पता है तो आप आंसर कमेंट बॉक्स में देते चलेंगे। अगर हम पित्त की बात करते हैं तो देखिए पित्त जो है यह शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत यानी कि लीवर के द्वारा निर्मित और स्रावित होता है और यह पित्ताशय में जमा होता है। पाचन के दौरान पित्त की भूमिका वसा का पायसीकरण करना होती है। तो राइट आंसर वसा का पायसीकरण होगा। Option number D correct answer हो जाएगा। पित्त का अगर पीएच मान पूछा जाए तो लगभग 7.7 इसका पीएच मान होता है, तो इसको भी आप ध्यान रखेंगे। उसके बाद चलिए कि सेरिब्रम के कार्यों में एक से एक है, यानी कि इसमें से सेरिब्रम का कार्य कौन सा है। तो देखिए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा। सेरिब्रम की अगर बात करते हैं तो यह मस्तिष्क का सबसे विकसित भाग होता है। यह बुद्धिमत्ता, स्मृति, इच्छा शक्ति, ऐच्छिक गति और चिंतन का केंद्र होता है। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। ठीक है, वहीं अगर हम बात करते हैं फ्रेंड्स कि भूख, प्यास और रक्त दाब का नियंत्रण कौन करता है, तो ये हाइपोथैलेमस के द्वारा नियंत्रित होता है। दर्द, ठंडा तथा गर्म को पहचानने का कार्य थैलेमस करता है। ठीक है, तो इन सबको ध्यान रखेंगे। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि पादप की कोशिका भित्ति किससे बनी होती है। देखिए पादप की कोशिका भित्ति और कवक की कोशिका भित्ति ये बार बार पूछा जाता है। तो देखिए कवक की कोशिका भित्ति जो है ये काइटिन की बनी होती है और पादप की कोशिका भित्ति जो है ये सेलुलोज और पैक्टिन की बनी होती है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा हड्डियों के ज्वाइंट सतहों को मुलायम करती है। देखिए फ्रेंड्स, ये जो हड्डियों के ज्वाइंट के सतहों को मुलायम करते हैं ये कार्टिलेज है। Option number A right answer हो जाएगा। ठीक है, अस्थि से अस्थि के जोड़ को लिंगामेंट कहा जाता है, यानी कि हड्डी से हड्डी के जोड़ को लिंगामेंट कहा जाता है और हड्डी और मांसपेशी के जोड़ को टेंडन कहा जाता है। ठीक है, क्या कहा जाता है? टेंडन कहा जाता है। तो ये सब भी ध्यान रखना है आपको। चलिए वीडियो के लास्ट में आप सभी लोग अपना अपना स्कोर जरूर कमेंट करके बताइएगा। देखिए किसे टैक्सोनॉमी का जनक कहा जाता है, यानी कि वर्गिकी का जनक किसको कहा जाता है हिंदी में इसको? तो देखिए फादर ऑफ टैक्सोनॉमी जो है ये कहा जाता है कैरोलस लीनियस को। यहाँ पर देखिए लीनियस राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे। चलिए उसके बाद आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि कोशिका द्रव और केंद्रक के विभिन्न भागों में पदार्थों का संचलन सामान्यतः किसके द्वारा किया जाता है? तो फ्रेंड्स ये किसके द्वारा किया जाता है? तो ये किया जाता है, देखिए राइट आंसर इसका हो जाएगा एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के द्वारा। ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा आंसर, क्लियर। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव शरीर में श्वसन वर्णक है। तो देखिए श्वसन वर्णक जो है ये आपसे पूछा जा रहा है, तो राइट आंसर इसका हो जाएगा हीमोग्लोबिन। ऑप्शन नंबर इसका बी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। हीमोग्लोबिन जो है आरबीसी में मौजूद एक तरह का क्या है, प्रोटीन है, जो शरीर के सभी अंगों और कोशिकाओं तक ऑक्सीजन पहुंचाने का कार्य करता है। चलिए अगला प्रश्न है हमारा कि प्रयोगशाला में प्रयोग होने वाला लिटमस पेपर किस लाइकेन से प्राप्त किया जाता है? तो ये लाइकेन है Rosella. Option number A right answer हो जाएगा, रोसेला नामक यह लाइकेन से प्राप्त किया जाता है। उसके बाद देखिएगा कि जीन की कार्यात्मक इकाई क्या है। जीन की कार्यात्मक इकाई जो है ये आपका सिस्ट्रॉन हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा सिस्ट्रॉन, ठीक है। चलिए वहीं अगर पूछा जाए कि उत्परिवर्तन का कार्यात्मक इकाई क्या है, तो ये म्यूटॉन है उत्परिवर्तन का, ठीक है। और पुनः संयोजन का इकाई जो है ये रेकॉन होता है। चलिए उसके बाद आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। और गुण सूत्र में पाए जाने वाले अनुवांशिक पदार्थ को जीनोम कहा जाता है। देखिए क्वेश्चन नंबर टेन है कि वनस्पतियों को पराबैंगनी किरणों के दुष्प्रभाव से बचाने वाला वर्णक कौन सा है? तो यह वर्णक जो है इसका नाम है फाइकोसाइनिन। फाइकोसाइनिन हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ लेंगे कि नेत्र में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को किसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है? तो देखिए यह नियंत्रित जो करता है इसका नाम परितारिका है, ठीक है, परितारिका या फिर आइरिस इसको अंग्रेजी में कहा जाता है, ठीक है, याद रखेंगे। तो ये आपका हो जाएगा परितारिका, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए कॉर्निया के पीछे एक रंगीन अपारदर्शी झिल्ली का पर्दा होता है जिसे कि आइरिस कहा जाता है, ठीक है। और नेत्रदान में कॉर्निया को जो है दान किया जाता है, मतलब आंख का यही जो पार्ट है इसको दान किया जाता है। उसके बाद देखिए निम्न में से कौन सा विद्युत धारा के तापीय प्रभाव के व्यवहारिक अनुप्रयोगों पर आधारित नहीं है? यहाँ पर देखिएगा नहीं पूछा गया है। तो देखिए इसमें से अगर बात करें तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर देखिएगा तापीय प्रभाव के व्यवहारिक अनुप्रयोगों पर आधारित नहीं है, तो यह आपका इलेक्ट्रिक घंटी हो जाएगा, ठीक है। इलेक्ट्रिक घंटी विद्युत धारा के तापीय प्रभाव के व्यवहारिक अनुप्रयोगों पर आधारित नहीं है। बाकी देखिए electric flat iron, electric toaster, electric केतली, ये सभी जो है तापीय प्रभाव के व्यवहारिक अनुप्रयोग पर आधारित हैं। उसके बाद देखिए किसी गोलाकार दर्पण की फोकस दूरी होती है, तो फोकस दूरी जो होती है ना यह वक्रता त्रिज्या की आधी होती है। आपने पढ़ा होगा सी बाई टू होता है, F equal to C by two होता है, यानी कि वक्रता त्रिज्या की आधी हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन अगर पूछा, नेक्स्ट अगर यही इस तरह से पूछा जाता है फ्रेंड्स कि F equal to C by two होता है तो सी इक्वल टू कितना हो जाएगा, C equal to two F हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से भी आप ध्यान रखेंगे इसको। चलो उसके बाद देखिएगा कि संपीड़नों का निर्माण उस स्थान पर होता है जहां वायुदाब किस प्रकार का होगा, तो वायुदाब उच्च होगा, ठीक है। जहां वायुदाब उच्च होता है वहां जो है संपीड़न का निर्माण होता है, तो ये उच्च हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, किसी रॉकेट का प्रक्षेपण न्यूटन के किस नियम पर आधारित है, तो यह न्यूटन का जो है तीसरा नियम है, ठीक है। न्यूटन के गति का यह तीसरा नियम है, option number C right answer इसका हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखेंगे। तीसरा नियम, नियम जो है यह क्या बताता है कि प्रत्येक क्रिया के बराबर तथा विपरीत प्रतिक्रिया होती है, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि निम्न में से किसमें ध्वनि की गति सबसे अधिक होगी, तो ध्वनि की गति आपको पता है कि सबसे ज़्यादा ठोस में होता है, उसके बाद द्रव में और सबसे कम गैस में होता है, तो सबसे ज़्यादा इसमें से लोहा में हो जाएगा, ठीक है। लोहा क्योंकि इसमें से ठोस है तो सबसे ज़्यादा लोहा में हो जाएगा। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक तरंग 2.5 सेकंड में 20 कंपन पूरे करती है तो इसकी आवृत्ति क्या होगी, तो देखिए आवृत्ति क्या होगी इसकी, तो देखिए क्या हो जाएगा, ये F equal to one by T हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर आपका F equal to कितना हो जाएगा, यहाँ 2.5 सेकंड दिया गया है, यानी कि टाइम दिया गया है, और यहाँ पर 20 कंपन कर रहा है, ठीक है। तो ये आपका कितना हो जाएगा, क्योंकि 20 कंपन कर रहा है यहाँ पर, तो यहाँ पर 20 हो जाएगा और यहाँ पर देखिए 2.5 हो जाएगा। तो ये डेसिमल हटाएंगे तो ऊपर 200 हो जाएगा, पच्चीस बटे दो सौ होता है, तो यानी कि 8 हर्ट्ज हो जाएगा। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए लेंगे। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18। देखिए किसी गतिमान वस्तु के द्रव्यमान m है तथा v वेग से गति कर रही है तो वस्तु का संवेग, तो बहुत ही आसान है, ये आपको पता होगा कि संवेग बराबर क्या होता है, द्रव्यमान गुना वेग होता है, तो m भी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर इसका ये राइट आंसर हो जाएगा। इसका एसआई मात्रा क्या हो जाएगा, तो देखिए m kilogram है तो इसको केजी द्रव्यमान है तो केजी हो जाएगा, और ये वेलोसिटी है तो मीटर पर सेकंड हो जाएगा, तो ये इसका यूनिट हो गया, मात्रक हो गया। उसके बाद चलिए भारत का पहला वर्टिकल फॉरेस्ट टावर माना, ये माना नाम है, माना फॉरेस्टा कहाँ बनाया जा रहा है, तो फ्रेंड्स ये बेंगलुरु में बनाया जा रहा है। कहाँ पर बनाया जा रहा है, बेंगलुरु में बनाया जा रहा है, तो राइट आंसर इसका हो जाएगा बेंगलुरु। उसके बाद देखिए कि व्यक्तिगत रूप से लगातार दो ओलंपिक खेलों में पदक जीतने वाली भारत की पहली महिला खिलाड़ी हाल ही में कौन बनी है, तो फ्रेंड्स ये पीवी सिंधु बनी है, ठीक है, पीवी सिंधु बनी है, ध्यान रखेंगे। ये 2016 रियो ओलंपिक में रजत पदक इन्होंने जीता था और 2020 टोक्यो ओलंपिक में इन्होंने कांस्य पदक जीता है। पीवी सिंधु जो है किस खेल से संबंधित है, तो ये बैडमिंटन से हैं। उसके बाद देखिएगा कि भारतीय रेल द्वारा विश्व की प्रथम हॉस्पिटल ट्रेन का उद्घाटन किया गया है, इस ट्रेन का नाम क्या है, तो देखिए इस ट्रेन का जो नाम है लाइफ लाइन एक्सप्रेस है, लाइफ लाइन एक्सप्रेस है, ठीक है, ध्यान रखेंगे ये विश्व की पहली हॉस्पिटल ट्रेन है, तो ये लाइफ लाइन एक्सप्रेस हो जाएगा।
विश्व के विभिन्न देशों में रह रहे प्रवासियों में सर्वाधिक संख्या किस देश की है? तो सर्वाधिक संख्या जो है यह भारत की है, ठीक है, भारत की है, ध्यान रखेंगे। राइट आंसर इसका हो जाएगा भारत, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा करेक्ट आंसर। क्लियर। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। अगला प्रश्न है हमारा कि पृथ्वी की जैव विविधता की रक्षा करने के उद्देश्य से वन प्लेनेट सम्मेलन, यहाँ पर देखिए अंग्रेजी में one planet summit for biodiversity का आयोजन कहाँ किया गया? तो इसका आयोजन जो है कहाँ पर किया गया है? तो फ्रेंड्स वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से फ्रांस में किया गया है, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र संघ एवं विश्व बैंक के सहयोग से इसका आयोजन किया गया था। फ्रांस हो जाएगा राइट आंसर इसका। उसके बाद देखिए निजी क्षेत्र के अंतरिक्ष कंपनी स्पेस एक्स ने कितने उपग्रहों को एक साथ अंतरिक्ष में स्थापित किया है? तो ये एक कीर्तिमान स्थापित किया है इन्होंने 143 उपग्रहों को एक साथ लॉन्च करके, ठीक है। चलिए राइट आंसर इसका 143 हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल द्वारा जारी भ्रष्टाचार बोध सूचकांक, ठीक है, ध्यान रखेंगे भ्रष्टाचार बोध सूचकांक, करप्शन परसेप्शन इंडेक्स इसको कहा जाता है, 2022 में भारत का स्थान क्या है? तो देखिए भारत का स्थान जो इसमें 85 है, ठीक है। इस रिपोर्ट में सर्वोच्च स्थान संयुक्त रूप से न्यूजीलैंड और डेनमार्क को प्राप्त हुआ है, यानी कि यहाँ पर भ्रष्टाचार सबसे कम है। वहीं सोमालिया जो है ना, अफ्रीका देश, वहाँ पर जो है सबसे ज़्यादा भ्रष्टाचार है, यानी कि सूचकांक में उसका अंतिम स्थान है। तो भारत का 85। उसके बाद देखिए ओलंपिक 2020 ये कहाँ पर हुआ था? तो जापान के टोक्यो में। कि पदक तालिका में शीर्ष चार स्थान रहने वाले देशों का सही क्रम क्या है? तो देखिए ये सही क्रम जो हो जाएगा ये क्या हो जाएगा, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो देखिए सही हो जाएगा सबसे ऊपर जापान, अमेरिका रहा था, उसके बाद चीन रहा था, उसके बाद जापान रहा था, उसके बाद ग्रेट ब्रिटेन रहा था। तो ये राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, एक दो चार तीन, ठीक है, ध्यान रखेंगे इसको। चलिए आगे बढ़ेंगे और भारत का स्थान अगर पूछा जाए तो भारत का स्थान 48 रहा था। भारत ने जो है कितने मेडल जीते थे? तो एक स्वर्ण पदक, दो रजत पदक और फ्रेंड्स चार कांस्य पदक, यानी कि टोटल सात मेडल भारत ने जीता था। 27 नंबर क्वेश्चन कर लेंगे। देखिए 27 नंबर है कि डिस्पाइट द स्टेट, यहाँ पर अंग्रेजी में लिखा गया पुस्तक के लेखक कौन है? तो देखिए इस पुस्तक को लिखा है एम राजशेखर ने, एम राजशेखर ने लिखा है। Option number A right answer इसका हो जाएगा। How to avoid climate disaster, ये बिल गेट की रचना है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए उसके बाद अगला प्रश्न है हमारा कि हाल ही में किस भारतीय मूल के व्यक्ति को नासा द्वारा कार्यकारी प्रमुख बनाया गया है? तो इनका नाम क्या है फ्रेंड्स? इनका नाम है Bhavya Lal. Option number D right answer हो जाएगा भाव्या लाल, ठीक है। चलिए उसके बाद अगला प्रश्न देखिएगा कि सर्व शिक्षा अभियान के तहत केंद्र और राज्यों के मध्य वित्तीय व्यवस्था को किस अनुपात में विभाजित किया गया है?
तो देखिए भारत में सर्व शिक्षा अभियान को 2001 में शुरू किया गया था। इसका स्लोगन क्या था? सब पढ़े सब बढ़े, ठीक है। और देखिए इसमें जो है साठ अनुपात चालीस जो है यह जो है राइट आंसर इसका हो जाएगा साठ अनुपात चालीस, यानी कि option number A right answer इसका हो जाएगा। वहीं अगर पूर्वोत्तर राज्य की बात करें तो पूर्वोत्तर राज्यों में ये नब्बे अनुपात दस है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे कि बैंकिंग लोकपाल योजना की शुरुआत कब की गई। बैंकिंग लोकपाल योजना की शुरुआत जो है ये जून उन्नीस सौ पंचानवे में की गई थी, ठीक है। इस योजना में बैंकिंग से संबंधित ग्राहकों की शिकायतों को सुनने और उनके समाधान के लिए इसको शुरू किया गया था जून उन्नीस सौ पंचानवे में। उसके बाद देखिए न्यूनतम समर्थन मूल्य की घोषणा कब की जाती है? तो ये की जाती है फसल के बुआई से पहले की जाती है, ठीक है, फसल के बुआई से पहले। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा फसल की बुआई से पहले। देखिए फ्रेंड्स, मैं आपका एक मिनट का भी समय वेस्ट नहीं करूंगा। मैं जानता हूं कि एक एक सेकंड आपके लिए कीमती है, वैसे ही रोज़गार की क्राइसिस है, तो जी तोड़ मेहनत कीजिए, ईश्वर की कृपा से निश्चित रूप से इस बार आपका सिलेक्शन होगा। देखिए किसी भी प्रकार से आपको बेईमानी नहीं करनी है, आपको बेईमान नहीं बनना है, निस्वार्थ भाव से पूरे लगन के साथ आपको मेहनत करना है। ईश्वर पर सब छोड़िए, मेहनत कीजिए, ईश्वर आपके साथ गद्दारी नहीं करेंगे, निश्चित रूप से न्याय करेंगे। देखिए किसी अर्थव्यवस्था में क्षेत्रों को सार्वजनिक और निजी में किस आधार पर वर्गीकृत किया जा सकता है? तो राइट आंसर इसका हो जाएगा इसमें से उद्यमों का स्वामित्व, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। उसके बाद देखिए फेबियन सोशलिज्म का नेतृत्व किसने किया था, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। देखिए इसको, इसका जो फेबियन सोशलिज्म है इसका नेतृत्व जॉर्ज बर्नार्ड शॉ ने किया था, George Bernard Shaw, right answer option number A हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन। अच्छा ये रूस का अंतिम शासक था जार निकोलस द्वितीय, इसको ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए अहमदिया आंदोलन के संस्थापक निम्न में से कौन था? अहमदिया आंदोलन, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा इसका गुलाम अहमद, ठीक है। अठारह सौ नवासी नब्बे में फरीदकोट में इस जो है यह आंदोलन हुआ था, फरीदकोट में, ध्यान रखेंगे। चलिए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? गुलाम अहमद। उसके बाद देखिए मिलान करना है, एक तरफ गवर्नर जनरल हैं, दूसरे तरफ उनसे संबंधित विषय दिया गया है। तो देखिए लॉर्ड वेलेजली का हो जाएगा आपका शिशु हत्या पर प्रतिबंध। लॉर्ड कैनिंग के समय क्या हो जाएगा? तो विधवा विवाह की अनुमति, ये आपका हो जाएगा। उसके बाद नॉर्थब्रुक, लॉर्ड नॉर्थब्रुक अंतरजातीय विवाह हो जाएगा। उसके बाद लैंसडाउन है, तो ये लॉर्ड लैंसडाउन लड़की विवाह किया हुआ बारह वर्ष निर्धारित किया गया था, तो ये आपका हो जाएगा क्यू। तो देखिए राइट आंसर इसके क्या हो जाएगा बताइए। तो देखिए राइट आंसर इसका हो जाएगा, यहाँ पर देखिए सबसे पहले आर, फिर एस, फिर पी और Q, R S P Q, R S P Q, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका डी जो होगा वो आपका राइट आंसर हो जाएगा, आर एस पी क्यू। चलिए आगे बढ़ेंगे, हाँ चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे, आर एस पी क्यू हो जाएगा इसका राइट आंसर।
उसके बाद चलिए अगला क्वेश्चन है थर्टी सिक्स नंबर। यहाँ पर देखिए कांग्रेस के किस अधिवेशन में पहली बार स्वराज शब्द का प्रयोग किया गया था? तो ये आपका 1906 का जो कोलकाता अधिवेशन हुआ था, जिसकी अध्यक्षता किसने किया था? दादा भाई नौरोजी ने किया था। इसी में पहली बार स्वराज शब्द का प्रयोग भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के इस अधिवेशन में किया गया था। तो ये कोलकाता हो जाएगा। उसके बाद देखिए स्वामी विवेकानंद को विवेकानंद की उपाधि निम्नलिखित में से किसने दिया था? तो यह उपाधि जो है महाराजा खेतड़ी ने दिया था। किसने दिया था? महाराजा खेतड़ी ने दिया था। तो ऑप्शन नंबर इसका क्या हो जाएगा? Option number D right answer हो जाएगा। उसके बाद चलिए अगला प्रश्न है कि विजयनगर के राजा कृष्णदेव राय ने गोलकुंडा का युद्ध किस राजा के साथ लड़ा था? तो ये कुली कुतुब शाह के साथ लड़ा था। ठीक है, कुली कुतुब शाह के साथ गोलकुंडा का जो है युद्ध लड़ा था। तो ये आपका हो जाएगा कुली कुतुब शाह। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि स्वप्न स्वप्नवासवदत्ता के लेखक निम्नलिखित में से कौन है? स्वप्नवासवदत्ता के जो लेखक हैं वो भास हैं। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा भास। ठीक है, यह रचना जो है राजा उदयन और वासवदत्ता की कथा पर आधारित है। उसके बाद देखिएगा कि पहली बार किसी को सती होने का प्रमाण किस अभिलेख में मिलता है? तो फ्रेंड्स यह एरण अभिलेख है। ठीक है, भानुगुप्त के एरण अभिलेख से मिलता है। इसमें किसी भोजराज की मृत्यु पर उनकी पत्नी के सती होने का प्रमाण है। तो यह आपका हो जाएगा एरण अभिलेख। उसके बाद चलिए काकतीय वंश का संस्थापक कौन था? काकतीय वंश का संस्थापक जो था ये बीटा प्रथम था। ठीक है, बीटा प्रथम था, याद रखेंगे। राजधानी कहाँ थी? तो अंगकोंड थी। राजधानी कहाँ थी? तो अंगकोंड थी। यहाँ मैं लिख देता हूँ अंगकोंड जो थी राजधानी थी। इस वंश का सबसे शक्तिशाली राजा जो था गणपति था तथा अंतिम शासक पूछा जाए तो प्रताप रुद्र था। सबसे शक्तिशाली शासक पूछा जाए तो गणपति था, सबसे अंतिम पूछा जाए तो प्रताप रुद्र था और इसका संस्थापक जो था ये बीटा प्रथम था। ठीक है, यहाँ पर देखिए गणपति दिया गया है। उसके बाद के निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? यहाँ पर गलत कथन आपको चुनना है। तो देखिए यहाँ पर जो है सिंधु सभ्यता की प्रमुख फसल धान था, ये जो है गलत दिया गया है। Option number C right answer हो जाएगा। सिंधु सभ्यता की प्रमुख फसल गेहूं तथा जौ था। ठीक है, अन्य बाकी जो कथन दिया गया है ये सही दिया गया है। उसके बाद चलिए भारतीय उच्चायुक्त के पद का किस अधिनियम के द्वारा जो है सृजित किया गया, इसको सृजन हुआ था किस अधिनियम के द्वारा भारतीय उच्चायुक्त का पद? तो यह भारत शासन अधिनियम, भारत सरकार अधिनियम 1919, जिसको कि हम लोग क्या कहते हैं मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार अधिनियम के नाम से भी जानते हैं। इसी अधिनियम द्वारा प्रांतों में द्वैध शासन की प्रथा जो है उसको शुरू की गई थी। ठीक है, और इसी अधिनियम के द्वारा जो है भारत की देखभाल के लिए एक नया अधिकारी भारतीय उच्चायुक्त का नियुक्ति किया गया था। तो ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा राइट आंसर। उसके बाद चलिएगा केंद्र सरकार में उच्चतम नागरिक सेवा अधिकारी कौन होता है? उच्चतम नागरिक सेवा अधिकारी जो होता है वो मंत्रिमंडल सचिव होता है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर। उसके बाद देखिए 45 नंबर क्वेश्चन है कि पिछड़ी जाति आयोग के प्रथम सभापति कौन थे?
तो काका साहब कालेलकर थे, ये आपको पता होगा। उन्नीस सौ तिरपन में स्थापित प्रथम पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष काका साहब कालेलकर थे, ठीक है, जिनका वास्तविक नाम क्या था? दत्तात्रेय बालकृष्ण का, काकेलकर था, कालेलकर था। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। उन्नीस सौ तिरपन में जो है इसका जो है गठन हुआ था। उसके बाद देखिएगा कि किस वर्ष रेगुलेटिंग एक्ट पारित किया गया था, तो ये आपको पता है कि सत्रह सौ तिहत्तर में जो है रेगुलेटिंग एक्ट पारित किया गया था। और रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के कर्मचारियों की, की मनमानी, दुराचारी और ऐश्वर्यपूर्ण गतिविधियों को नियंत्रित करने का जो है प्रयास किया गया था। तो ये सत्रह सौ तिहत्तर हो जाएगा। राज्य सरकारों का संवैधानिक प्रमुख कौन होता है? तो राज्य सरकार का जो होगा राज्यपाल हो जाएगा, ठीक है, राज्यपाल हो जाएगा। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि एक विकास खंड पर पंचायत समिति होती है, तो देखिए राइट आंसर इसका हो जाएगा एक परामर्शदात्री समिति, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा किस संविधान संशोधन के द्वारा गोवा को एक राज्य का दर्जा दिया गया था, तो ये छप्पनवां संविधान संशोधन था, ध्यान रखेंगे, ठीक है। गोवा को जो है एक राज्य का दर्जा दिया गया, साथ ही साथ दमन और दीव को केंद्र शासित प्रदेश के रूप में रहने दिया गया था। तो ये आपका right answer option number C हो जाएगा। उसके बाद देखिए सिंधु नदी तंत्र में शामिल नदियों को उत्तर से दक्षिण की ओर सही क्रम क्या है, तो इस सही क्रम इसका जो हो जाएगा वो झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास और सतलज, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा झेलम, चिनाब, रावी, सतलज, ठीक है, झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास, सतलज। तो यहाँ पर देखिएगा ये वाला क्रम जो है ये सही होगा। उसके बाद देखिए लाल मृदा का रंग लाल होने का कारण क्या है, तो इसका कारण है लोहे की पदार्थ की अधिकता इसमें दिया गया होगा। Option number D right answer हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। फेरस ऑक्साइड की उपस्थिति के कारण जो है इसकी रंग लाल होती है, क्लियर। चलिए उसके बाद देखिएगा कि भारतीय मानक समय जो है यह ग्रीनविच से कितना आगे है, तो देखिए ये साढ़े पाँच घंटा यानी कि पाँच घंटा तीस मिनट आगे है, क्लियर। साढ़े बयासी डिग्री, साढ़े बयासी डिग्री पूर्व याम्योत्तर को भारत का मानक याम्योत्तर माना जाता है, इसको भी आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, साढ़े पाँच घंटा, पाँच घंटा तीस मिनट आगे है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा राइट आंसर। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में धरातलीय और भौम जल का सर्वाधिक जो है उपयोग होता है, तो ये कृषि में होता है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका राइट आंसर। कहाँ होता है, कृषि में होता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि निम्नलिखित में से भारत में स्थापित होने वाली पहली लौह उद्योग कंपनी कौन सी थी, तो ये थी आपका टिस्को, टाटा लौह इस्पात कंपनी, टिस्को हो जाएगा right answer, option number A right answer इसका हो जाएगा। उन्नीस सौ सात में, उन्नीस सौ सात में जमशेद जी टाटा के द्वारा इसे स्थापित किया गया था और यह भारत की पहली लौह इस्पात कंपनी थी। चलिए उसके बाद अगला प्रश्न है 55 नंबर, यहाँ से देखिए 55 नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि भारत में सबसे बड़ी भाषाई समूह कौन सी है, तो सबसे बड़ी जो भाषाई समूह है ये कौन सी है फ्रेंड्स, तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? भारतीय यूरोपीय। ठीक है, भारतीय यूरोपीय सबसे बड़ा भाषाई समूह है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। चलिए उसके बाद आगे बढ़ेंगे कि अवसादी शैलों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है। देखिए यहाँ असत्य पूछा गया है, तो ये शैल जल में नहीं निर्मित हो सकती हैं, ये शैल जल में नहीं निर्मित हो सकती, ये जो है गलत दिया गया है। ठीक है, देखिए अवसादी चट्टानें भूपर्पटी के पूरे आयतन का केवल पाँच प्रतिशत पर ही बनती है, फिर भी ये पृथ्वी के स्थल मंडल के पचहत्तर प्रतिशत भाग को घेरे हुए है। उत्पत्ति के आधार पर अवसादी चट्टानों का वर्गीकरण जो है किया गया है, समुद्री चट्टान, नदीकृत चट्टान, सरोवरीय चट्टान और हिमनद चट्टान। यहाँ पर देखिए जल में निर्मित नहीं हो सकती, ये गलत दिया गया क्योंकि ये हो सकती हैं। ठीक है, उसके बाद देखिए भारत का सर्वाधिक पटसन उत्पादक राज्य कौन सा है? तो ये पश्चिम बंगाल है। ठीक है, कौन सा राज्य है? पश्चिम बंगाल है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका पश्चिम बंगाल। चलिए आगे बढ़ेंगे, निम्नलिखित तत्वों में से किसमें न्यूट्रॉन नहीं होता है? तो देखिए इसमें न्यूट्रॉन जो नहीं होगा हाइड्रोजन में नहीं होगा। ठीक है, हाइड्रोजन में जो है न्यूट्रॉन नहीं होता है। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा बताइए? राइट आंसर जो है इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कपड़े को, कपड़े साफ करने में प्रयोग होने वाला डिटर्जेंट निम्नलिखित में से क्या है? तो यह सल्फोनेट है। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा option number D sulphonate. Clear. चलिए डिटर्जेंट कठोर तथा मृदु दोनों प्रकार के जल के साथ समान रूप से अधिकतम झाग देते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि एक हाइड्रोकार्बन जिसमें कार्बन के दो परमाणु द्विबंध के द्वारा, दो परमाणु कार्बन के द्विबंध के द्वारा जुड़े होते हैं, उसको क्या कहा जाता है? सिंगल बॉन्ड जो होता है ना उसको एल्केन कहा जाता है, डबल बॉन्ड को एल्कीन कहा जाता है और ट्रिपल बॉन्ड जो होता है ना उसको एल्काइन कहा जाता है। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि साबुन ग्रीस को किस विधि से अलग करता है, हटाता है? तो यह विधि जो है इसका नाम पायसीकरण हो जाएगा। सिगरेट लाइटर में कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? तो देखिए सिगरेट लाइटर में जो है क्या भरा जाता है? ब्यूटेन भरा जाता है। ऑप्शन नंबर इसका ये राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 63 कि खाने का नमक NaCl का निम्न में से किससे बना है? तो यह मजबूत अम्ल और मजबूत क्षार का बना होता है, मजबूत अम्ल और मजबूत क्षार के द्वारा। और देखिए NaCl जो होता है ना इसका पीएच मान कितना होता है? सेवन होता है, ये भी आप जरूर याद रखेंगे। श्वेत प्रकाश को नली में कैसे पैदा करते हैं? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? तंतु को गर्म करके, तंतु को गर्म करके। ऑप्शन नंबर इसका बी जो होगा राइट आंसर हो जाएगा। चलो उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे sixty four number, sixty five number, sixty four हो गया। देखिए क्वेश्चन है 65 नंबर कि केंद्रीय यांत्रिक इंजीनियरिंग अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? बताइएगा राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ना, केंद्रीय यांत्रिक इंजीनियरिंग अनुसंधान संस्थान, तो ये जो है ये दुर्गापुर में है, पश्चिम बंगाल में। ठीक है, चलो उसके बाद देखिए लाल बहादुर शास्त्री के समाधि स्थल को क्या कहा जाता है? तो लाल बहादुर शास्त्री जी के समाधि स्थल को कहा जाता है विजय घाट। विजय घाट और जो अभय घाट है ना, इसको मोरारजी देसाई का जो है समाधि स्थल को कहा जाता है। नारायण घाट जो है ये गुलजारी लाल नंदा जी के समाधि स्थल को कहा जाता है। तो ये आपका विजय घाट हो जाएगा। उसके बाद देखिए कि विश्व टेलीविज़न दिवस कब मनाया जाता है? विश्व टेलीविज़न दिवस जो है ये 21 नवंबर के दिन मनाया जाता है, ठीक है, 21 नवंबर के दिन। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, 21 नवंबर। ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? तो देखिए ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है सबसे पहले, सबसे पहली जो भारतीय महिला हैं वो आशापूर्णा देवी हैं, ठीक है। जबकि भारत रत्न से सम्मानित प्रथम भारतीय महिला श्रीमती इंदिरा गांधी जी हैं, ध्यान रखेंगे, आशापूर्णा देवी। उसके बाद देखिए चाइना कप जो है यह किस खेल से संबंधित है? तो ये जिम्नास्टिक से संबंधित है, चाइना कप। उसके बाद देखिए इनमें से कौन सी टिप्पणी प्राकृतिक वनस्पति जात और प्रणाली जात के ह्रास का प्रमुख कारण नहीं है? तो ये आपका कौन सा हो जाएगा? ये पशुचारण और ईंधन लकड़ी एकत्रित करना, ये आपका नहीं है, ठीक है। बाकी देख लीजिएगा, कृषि का प्रसार करेंगे तो इससे होगा, बृहत स्तर पर जो विकास परियोजनाएं हैं इससे जो निश्चित रूप से होगा, और तीव्र और औद्योगिकरण और शहरीकरण से होगा, तो इसीलिए ऑप्शन नंबर इसका सी राइट आंसर होगा। उसके बाद देखिएगा कि प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब की गई थी? देखिए प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत 1973 में की गई थी, ठीक है, 1973 में की गई थी प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत। ऑप्शन नंबर इसका बी राइट आंसर हो जाएगा। बीज बचाओ आंदोलन का संबंध किस राज्य से है? तो फ्रेंड्स ये उत्तराखंड से है, ठीक है। बीज बचाओ आंदोलन उत्तराखंड के टिहरी में जो है किसानों के द्वारा शुरू किया गया यह आंदोलन था, तो ये आपका उत्तराखंड हो जाएगा। चिपको आंदोलन भी उत्तराखंड ही होगा। उसके बाद देखिएगा कि भद्रा अभयारण्य किस राज्य में है? तो भद्रा जो है ये कर्नाटक में है, ठीक है, कर्नाटक राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए भारत का सबसे बड़ा बाघ अभयारण्य निम्न में से कौन सा है? तो ये नागार्जुन सागर वन्यजीव अभयारण्य है, ठीक है। ये कहाँ पर है? तो आंध्र प्रदेश हो जाएगा नागार्जुन सागर वन्यजीव अभयारण्य। उसके बाद चलिए यहाँ से देखिए क्वेश्चन नंबर 75 से लेकर के क्वेश्चन नंबर 150 तक में मैथ और रीजनिंग के क्वेश्चन है, मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स इस प्रश्न का आंसर आप कमेंट करके बताएंगे कि निम्नांकित आरेख में कुल कितने वर्ग हैं। थोड़ा सा वीडियो को पॉज करके समय दीजिए, इसका आंसर कमेंट करके बताएगा। देखिए 150 तक में जो है मैथ और रीजनिंग के क्वेश्चन है। पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम पर दे रहा हूँ, टेलीग्राम चैनल का नाम हमारा success kendra है, ठीक है। वहाँ पर इस समय 23.2 के सब्सक्राइबर हैं, वहाँ पर जुड़िएगा और वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिएगा।